समझोता बादी और मिलन सर हो गए हमारे सनमानित महासवा नेता सर्गियों दक्तर सहमा पसद मुकारजी ने दोनों समुदायों के लाप के लिए लगवाग एक बरस्त तक सपलाता पुर्भा कार्ज लिया बंगाल मुस्टिम लिग मिनिस्ट्री में उपर मुक्कमंची डक्तर सहमा पसद मुकारजी ने हिंदु महासवा और मुस्टिम लिग की ओर से बंगाल सरकर के लिखे एक पत्र में ये सपस्ट किया कि ये दोनों दल बिटीश शाशकों को कॉंग्रेस द्वारा आरंब किये आप बंगल के रक्षस के रूप में देखते थे तो इसमें साबित क्या हुआ सार बिटीश के तरबड़ी करने वाले आपके पुर्वो जोने ये देश के लिए एही हमें दान किया था तो आप लोगों से इससे ज़्यादा उमीद हमें नहीं थी कि जब क्रांतिक जब आग कांतिकी दीद नाडा लगाते हुए वह बात हटा दिये और नया नया नाडा लगाते हुए लोगों को आपने गुम्रा करने का कोशिश किया है हमारे बात साफ है हमारा बात साफ है सर्क्वीट इंडिया होना चाहिए हुए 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 अजादी के साम नहम होने देंगे सहिदों की कुर्बानी को बदनाम नहोने देंगे बची रहे एक बूद लोहु की रंगों में भारत माता की आचल को बरबाद नहीं होने देंगे यह हमारा मकसद है मैं मैं इसे भी एक कहना चाहते हैं सर प्रधान मंत्री जी को सन्मान के साथ यह कहना चाहते हैं कि देखिये प्रधान मंत्री जी आप एक बार ने सौ बार प्रधान मंत्री बने हमें कोई फड़क नहीं इसमें हमें कोई लेना देना नहीं है हमें लेना देना भारत की आम जनता की साथ जब मौनिपूर गए तो मौनिपूर के दसा देखा हम नहीं और दसा देखने का बाद हमें ज़रूर यह मैसुस हुई कि कम से कम देख की सबसे बड़ा मुख्या होने की नाते पधान मंतिजी के एक बार मौनिपूर के आम बाशियों के लिए कुछ संदेख दिना चाहिए कुछ संदेज दोना चाहिłeं थे सांतिकी कोई पैगाम लेकर पुढ़ान मंदी अखूद कोई कारभाई करना चाहिए थे कम से कम आपकी तरफ से एक बार मोनिपुर के लोगों को अपना मन की बात रखना चाहिए थे सेर यह मांग कोई गलत मांग नहीं है मौनिपूर के आम लोग की मांग था सेक्स्पियर की एक मैगबेट एक लेख है मैगबेट को सर ये टाइरन्ट कह जाता थे एक टाइरन्ट की मैगबेट अत्चारी राजा तो मैगबेट के अत्चार देखते हुए सेक्स्पियार ने बारे दूख यताई थी और कह रहे थे कि स्कॉट्लेंड में जिस्तरके की हमला हो रहे हैं जिस्तरके की दुद्दा सा देखे जाते हैं तो उसमें बड़ी दूख के साथ एक कोई सब्द लिखे थे It weeps It bleeds And each day a new a gas is added to the oms Each new morning new widow's house new orphan